सब्सक्राइब नमिश्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल सेट जी के नुसके में दोस्तो सर्दियों में पसंद किये जाने वाले खादे परदार्तों में गुड़ का एहम स्थान है सर्दियों में इसे मक्य की रोटी के साथ खाने के स्वाध ही अलग होता है स्वाध में मीठा और गुणों से भरपूर गुड गन्य से बनाया जाता है गन्य का रस हम सभी को पसंद है और गर्मियों में यह पे के रूप में हम सभी को बहुत ही पसंद आता है भारत में अक्सर लोगों को खाना खाने के बाद मीठा खाने का शोक होता है लेकिन यदि आपको सेहत भी बनाई रखनी है और मीठा भी खाना है तो गुड आपके लिए एक बहुत ही healthy option है गुड का भारते संस्कृति में अपना ही महतो है गुड और चीनी दोनों ही गन्य के रस्ते बनते हैं लेकिन चीनी बनाते वक्त उसमें मुझूद आयरन तत्व, पोटेशियम, फासफोरस और केल्शियम, आदी तत्व नश्ट हो जाते हैं लेकिन गुड के साथ ऐसा नहीं होता गुड में विटामिन A और विटामिन B भरपूर मातरा में पाया जाता है एक शोध की माने तो गुड का नियमित रूप से सेवन आपको अनेक परकार की सवास्ते संबंधी परिशानियों से छुटकारा दिलाता है तो आईए जान लेते हैं गुड खाने के ओश दिये गुड दोस्तों गुड पाचन करिया को ठीक रखता है गुड शरीर का रख्त साफ करता है और मेटाबोलिस्म को भी ठीक करता है रोज एक गिलास पानी या दूद के साथ गुड का सेवन पेट को ठंडक देता है इससे गैस की समस्या नहीं होती जिन लोगों को गैस की परिशानी है वो रोज लंच या डिनर के बाद थोड़ा सा गुड जरूर खानी तवचा के लिए भी बहुत लापकारी है गुड दोस्तों गुड का सेवन हमारी तवचा के लिए यानि हमारी स्किन के लिए भी काफी फाइदे मन्द होता है गुड बलड से खराब टोक्सिंस दूर करता है जिससे तो अच्छा दमकती है और मुहासे की समस्या भी नहीं होती है जुखाम और कफ से भी आराम दिलाता है गुड दोस्तो गुड के इस्तेमाल से हमारा जुखाम और कफ से भी काफी राहत मिलती है जुकाम के दोरान अगर आप कच्चा गूर नहीं खाना चाते हैं तो चाय या लड़ू में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ठकान और कमजोरी में भी फायदे मंद है गूर दोस्तों बहुत ज़दा ठकान और कमजोरी महसूस होने पर गूर का सेवन करने से आपको तुरंती एनर्जी मिलती है और एनर्जी लेवल भी बढ़ जाता है क्योंकि गूर बहुत जल्दी पच्चता है और इससे शुगर का स्तर भी नहीं बढ़ता है शरीर के टेंपरेचर को भी कंट्रोल में रखता है गूर दोस्तों गूर हमारी शरीर के टेंपरेचर को भी कंट्रोल में रखता है इसमें एंटी एलर्जिक ततु मुझूद होते हैं इसलिए दमा की रोगियों को तो गूर का सेवन जरूर करना चाहिए जोडों के दर्द क में प्रोटेशन पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है। गुड आयरन का भी मुख़े स्त्रोत्र है। इसलिए यह एनीमिया के मरीजों के लिए बहुत फायदे मंद है तो दोस्तों अगर आपको भी एनीमिया की शिकायत है तो रोज गुड का सेवन करना शुरू कर दीजिए खास तोर पर महिलाओं के लिए तो इसका सेवन बहुत ही जाता जरूरी होता है तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि आपको मरी आज के जनकरी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलेंगे एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद